तो ई मित्र की नई अपडेट जारी की गई है। अब आप अपने ई मित्र को चेहरे से लॉगिन कर सकते हो। कंप्लीट आपको प्रोसेस आपको बताऊंगा, आप अपने ई मित्र को चेहरे से लॉगिन कैसे कर सकते हो। ये दो ऐप ज़रूरी है, इनके बिना आपका ई मित्र चेहरे से लॉगिन नहीं होगा। अगर आपके भी ये दोनों ऐप डाउनलोड नहीं हो रहे तो इसका कंप्लीट सॉल्यूशन आपको बताऊंगा। ये ऐप आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो, इनको स्टेप बाय स्टेप सेटअप कैसे कर सकते हो, जिससे आपका भी ई मित्र फेस से लॉगिन हो जाए, आप भी अपने ई मित्र को मोबाइल में लॉगिन कर सकते हो। तो उसके लिए यहाँ पर आपको आपकी एस एस I D आपको लॉगिन कर लेनी है। यहाँ पर आपको जो भी आपकी ई मित्र की एस एस I D है आपको डाल देनी है, पासवर्ड आपको डाल देना है। ये एक नंबर आपको देखने को मिल रहा है एंटर कैप्चा में, यहाँ पर आपको इस तरीके से ये आपको टाइप कर देना, लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना। लॉगिन पर आप जैसे क्लिक करोगे इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ पर आपको ई मित्रा ऐप इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे आपको यहाँ पर इंटरफेस इस तरीके से आपको शो हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो फेस का ऑप्शन यहाँ पर दे दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो अब आप अपने ई मित्र को फेस से लॉगिन कर सकते हो। पहले यहाँ पर ओटीपी का ऑप्शन दिया जाता था, लेकिन अभी आप यहाँ पर देख सकते हो फेस का यहाँ पर ऑप्शन दिया गया। तो इसका आप सेटअप कैसे कर सकते हो, फेस से लॉगिन कैसे कर सकते हो, उसके लिए आपको इस पर क्लिक कर देना, चेकबॉक्स इस पर आपको क्लिक कर देना। शुरू करें। यहाँ पर जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर इस तरीके से एरर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो। तो पहले आपको सेटअप करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो, आप चाहे तो यहाँ पर एक क्यूआर कोड स्कैन करके भी ऐप डाउनलोड कर सकते हो। अगर यहाँ से आप ऐप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो तो इसका कंप्लीट सॉल्यूशन आपको बताऊंगा कि आप अपना इस तरीके से ऐप आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो। तो उसके लिए आपको करना क्या, आप देखते हो बेनिफिशियरी नॉट रजिस्टर्ड, या आपको पहले रजिस्टर आपको करना होगा। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आपको ओके पर आपको क्लिक कर देना और यहाँ पर आपके जो भी मोबाइल है उसमें आपको प्ले स्टोर आपको ओपन कर लेना। यहाँ पर प्ले स्टोर ओपन करने के बाद में सर्च बार आपको देखने को मिल रहा है। ऊपर यहाँ पर सर्च बार में आपको इस तरीके से आपको टाइप कर देना D O I T and यहाँ पर आपको लगाना, उसके बाद में सी आपको टाइप कर देना और यहाँ पर आपको फेस इस तरीके से आपको लिखकर आपको सर्च कर देना। जैसे आप सर्च करोगे यहाँ पर ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगी। आप देख सकते हो D I T face authentication इस तरीके से ऐप आपको देखने को मिल जाएगी। तो आपको आपके मोबाइल में इस तरीके से इसको इंस्टॉल आपको कर लेना। प्ले स्टोर से आप डायरेक्ट यहाँ पर इंस्टॉल आप कर सकते हो, इस तरीके से इंस्टॉल हो जाएगी।
उसके बाद में आपको यहाँ पर इस तरीके से ओपन का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। इंस्टॉल होने के बाद में जैसे थोड़ा सा आपको वेट कर लेना, यहाँ पर आप देखते हो इंस्टॉल हो जाएगा ऐप। उसके बाद में आपको इसको ओपन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ओपन पर आपको क्लिक कर देना। यहाँ पर आप देख सकते हो ओपन का ऑप्शन आ गया, तो आपको ओपन पर क्लिक कर देना और एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना। इस तरह का इंटरफेस आपको शो हो जाएगा, तो आपको अलाउ इस पर आपको क्लिक कर देना। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से इंटरफेस आपको शो होगा। तो सबसे पहले आपको यूज़र रजिस्ट्रेशन, आपको इसमें पहले आपका रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो यूज़र रजिस्ट्रेशन इस पर आपको क्लिक कर देना। और यहाँ पर आपको registration as a as e Mitra kiosk इस तरीके से आपको देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आपकी ई मित्रा की एस एस I D यहाँ पर आपको डाल देना। उसके बाद में गेट डिटेल इस पर आपको क्लिक कर देना। यहाँ पर आपके क्यूएसएक कोड, आपका नाम, आपके मोबाइल नंबर आ जाएंगे। नीचे आपको देखने को मिल जाएगा रजिस्टर एज ई मित्रा क्यूएसएक, इस पर आपको क्लिक कर देना। यहाँ पर इस तरीके से इस एप्लीकेशन को भी आपको इंस्टॉल करना होगा। फेस आर डी ऐप आप देख सकते हो, गो टू प्ले स्टोर इस पर आपको क्लिक कर देना, तो आपको इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो, तो आपको यहाँ पर इंस्टॉल इस पर आपको क्लिक कर देना। ये ऐप आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जाएगा। ये दोनों एप्लीकेशन आपके मोबाइल में इंस्टॉल होना ज़रूरी है, तभी आपका ई मित्र फेस से लॉगिन होगा, नहीं तो आपका फेस से लॉगिन नहीं होगा। तो इस तरीके से इंस्टॉल यहाँ पर हो जाएगा। अगर आप यहाँ से नहीं करना चाहते हो तो आप प्ले स्टोर से भी डायरेक्ट यहाँ पर आप सर्च बार में आपको डाल देना। यहाँ पर आप देख सकते हो फेस आर डी यहाँ पर आपको टाइप कर देना। फेस आर डी टाइप करके आपको सर्च कर लेना, तो एप्लीकेशन यहाँ से आप पहले इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो ऐप आप यहाँ पर आ जाएगा प्ले स्टोर से, दोनों ऐप आप पहले से डाउनलोड कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको इंस्टॉल इस पर आपको क्लिक कर देना। तो यहाँ से आप प्ले स्टोर से भी दोनों एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हो। मैंने तरीके आपको बता दिया। इंस्टॉल होने के बाद में वापस से आपको इसी पेज पर आपको आ जाना। वापस से आपको रजिस्टर एज ई मित्रा क्योस्क इस पर आपको क्लिक कर देना। तो यहाँ पर एरर आपको देखने को नहीं मिलेगा। इस तरीके से इंटरफेस हो जाएगा। फर्स्ट वाले पर आपको क्लिक कर देना। तो इस तरीके से यहाँ पर फाइव सेकंड का आपको यहाँ पर टाइम लगेगा। फाइव स्टेप इस तरीके से प्रोसेसिंग होगी। यहाँ पर इस तरीके से आप देख सकते हो। उसके बाद में आपको चेक बॉक्स इस पर आपको टिक मार्क लगा देना। प्रोसेस इस पर आपको क्लिक कर देना। उसके बाद में आपका इस तरीके से फेस स्कैन हो जाएगा और आपका सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। उसके बाद में आपके यहाँ पर S S I D password डालकर आपको यहाँ पर लॉगिन आपको कर लेना। लॉगिन करने के बाद में आपको वापस से ई मित्रा पेज पर आपको आ जाना। यहाँ पर वापस से आपको फेस इस पर आपको क्लिक करना, चेक बॉक्स इस पर आपको टिक मार्क लगा देना। उसके बाद में शुरू करे इस पर आपको क्लिक कर देना। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे जो आपका एप्लीकेशन है इस एप्लीकेशन पर रिक्वेस्ट आ जाएगी। यहाँ से आपको रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लेनी है और आपका सक्सेसफुली आपका ई मित्र मोबाइल में लॉगिन हो जाएगा फेस के द्वारा। कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको बता दिया। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।